तो नमस्कार एक वार्फिसी स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल दियोजी के ट्रिक्स में तो दोस्तों में आप पर डेली देख सकते हिंदी का बेतरीन टेस्ट आपका सवल करया जा रहा है लाजवाब आपका टेस्ट पेपर होता है बेहतर तैयारी आपकी चली है जो कि आपके हिंदी की पहले आपके एक मोडल पेपर भी होता है हिंदी का और साथ-साथ आपके हिंदी साहित के वी कोर्षन यहां पर रखे जाते हैं और आज इस प्लास में कुछ और नया होने वाला है दोस्तों इसलिए वीडियो को पूरा देखेगा और जितने भी कोर् पूरा आपके बाद भी कुछ और आपका इस पेशल यहां पर रखा गया है और अगर आपको अच्छ लगता है तो डेली ऐसे ही और भी आपर प्रयास किया जाएगा कि इसी प्रकास से कोश्चन और साल करा जाएए ठीक है ना चले गुडिवनिंग सभी को गुडिवनिंग सभी को गुडिवनिंग सभी को गुडिवनिंग चले दोस्तों आवाज मिन पारे एक बार जल्दी से जैहिन लिखे अगर आवाज मिन पारे ही हमारी तो सभी लोग जल्दी से जैहिन लिखे फिर इम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं चले गुडिवनिंग सभी को गुडि दिखाना है दोस्तों नाक मत कटाईएगा आज हमारी ठीक है ना अपने भी नाक नहीं कटाना है और हमारी भी नाक मत कटाईएगा तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया है जल धाम दिया है जल नित दिया है लेकिन जला धिप नहीं होता दोस्तों यहाँ पर जो अंसर आपका दिया गया है वो आपका डिनमर है राइट हो जाएगा क्लियर है दोस्तों क्लियर है चलिए आगे बड़ी एक क्वेशन दिया गया है क्या रहे है सायोगी सर्वथा उप्युक विपरीत आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर बताना है सायोगी का विपरीत क्या होता है सायोगी का विपरीत क्या होता है चलिए यहाँ पर जवाब द दोस्तों जवाब देना है महाजन में जो समास और आपका कौन सा हो जाएगा कि प्रकास से विशेश और भाव होता है तो वहाँ पर कर्मधारे समास होता है इसमें अगर आप तोड़ेंगे महाजन को तो बनेगा महान है जो जन हाना मतलब यहाँ पर जो अंसर है वो आपका option D हो जाएगा आगे बड़ते कोशन दिया गया है निम्निकित में से कौन सा समास नहीं है कौन सा समास नहीं है दोस्तों यहाँ पर जवाब देना है कौन सा समास नहीं है four number में चले four number के अगर बात करें तो क्या हो जाएगा तो द पाक में संयुक्ति किरिया का संयुक्ति किरिया का कौन सा वेद है यहाँ पर जवाब देना है चले जवाब दीजे राइट अंसर में से क्या हो जाएगा चले देगे आपर five number के गन बात करें तो देखो खाना खा चुपा हूं मतलब किरिया जो हो गई है पूरी हो गई है अ आँख की किरिकरी होना मतलब क्या होता है अपरी लगना या दोखा देना चले क्या होता है दोस्तों यहाँ पर six number के गर मत करें तो दोस्तों होता है अपरी लगना क्या अपरी लगना कभी कभी आपने देखा होगा लोग करते हैं आज आँख में क्या हो रहा है खुजली हो हो जाएगा चले कुछ लोगों को बोला है वेटा कौपी पेस्ट मत किया करें आप लोग पुराने स्टुडेंट हो पुराने स्टुडेंट हो तो पुराने स्टुडेंट की तरह रहा करो हना लेकिन कुछ लोगों को समझ भी नहीं आता जबकि पुराने स्टुडेंट को पत सकते हो नए दुное दोस्तों करें हो नए सेनल के बाद की जाती है पूराने स्टुडेंट होने के बावज aliment औरहाएट्राइब कोड़ता है और के तो आपके आपके गलतिया है जामाटा में भी आपका गलत है चले आगे बढ़ेगा गोरकपुर में किस बोली का प्रभुत है गोरकपुर में किस बोली का प्रभुत होता है दोस्तों 9 नमबर में सैतान की यात मुहारे का अर्थ बताना है, सैतान की यात मुहारे का अर्थ क्या होता है, चलिए कोशन नमबर 11 देना है, आपका जवाब क्या होजएगा कोशन नमबर 11 में, चलिए 11 के गर बात करें तो देखो बहुत लंबी वस्त जिसका भी आपसन आ रहा है बी नमबर, अच्छी तरीके से आपका जवाब आया हैं चलिए आगे बढ़ते हैं क्योंकि आप लोग हनुमान जी बन दिलाएं तब तक आप लोग लाइक का बटन भी नहीं दबाते हो चलिए एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक करिएगा जल्दी से हाना जितने लोग जुड़े रहते हैं कम से कम उसका आधा ही लाइक कर दिया करें तो कम से कम लगता है किने क्लास में ऐसे इस्टुडेंट हैं जो इस्टुडेंट के लायक भी हैं कुछ लोग तो यहाँ पर सिर्फ पढ़ते हैं और पढ़के चले भी जाते हैं जबकि एक रुपए लगता नहीं है फिर भी लाइक करने ही समस्या होती है चलिए सभी लोग लाइक से कर दीजे दोस्तों जितने लोग यहाँ पर गया आगे बढ़ जबानेगा अत्दिक होतान एप चले क्या पर ओजता है और तीदा अधीक हो जैगा आगे बढ़े आपकाC नमबर हो जगा है तीन वेर खाती थी वो तीन वेर खारती हैं पंक्ति में अलंगकार आपको कि की रोगताना है आपका चव्धा त्का लापका लिंगा से क्या बार भएए दोर जवाब करहते हैं दूसरे एक हम लोग फल भी के सकते हैं तो आपका जवाब क्या हो जएगा ए नमबर जिसका राए विल्कू राइट हो जएगा आगे बढ़ेगा अंजर पंजर डिले करना मुहारे करत बताना है दोस्तों यहाँ पर जवाब दीजे हिंदी का रोप इन में से कौन सा नहीं है चले बहुत अच्छे फटा फट जवाब देते रहे भई सभी लोग फटा फट जवाब दीजेगा सही जवाब क्या बनेगा चले देख़े बोजपूरी है मगई है मैथली है और आपके आओधी दी गई है आप लोग यहांपर यह कह सक天 है 16 नमबर मैं कि जो आपकी ऑदी बोली है यह बिहारी हिंदी में नहीं आती दोस्तों हना ओदी बगेली 36 गड़ी यह आपकी आती पूर्वी हिंदी में दोस्तों किसमें पूर्वी हिंदी में आती है इस कारण से option आपका d-number है right हो जाएगा आगे बढ़ियेगा हिंदी भासा में कितनी बोलिया है जल्दी से लोग करिये हिंदी भासा में कितनी बोलिया है 17 नमबर में और 17 का option क्या बनेगा Option मने आपका d-number दोस्तों याद रिखे 18 बोलिया है दोस्तों समय को भी देखिए कि समय आपको कम से कम समय में आपको इतना हम सौल करा रहे हैं 50 कोश्चन आपके model paper होता है 30 कोश्चन हिंदी सायत के भी होते हैं और other भी आपको सौल कराते हैं कितने कम समय कर देते हैं हम तो आपको बबर सिर समगते हैं दोस्तों हमने बताया है कि आप लोगों से ज़्यादा सेर कोई नहीं है क्योंकि आप लोग डेली आपर एक टेस्ट पेपर लगाते हैं जो कि बहुत बड़ी बात होती है बहुत ऐसे लोग होते हूँ जिनको हिंदी में हा भी ने पता होगा और पेपर एकजाम देने पहुँच जाते हैं दोस्तों लेकिन आप लोग इतने सेर हो इतने बहादूर हो कि कम से कम आप डेली टेस्ट लगाते हैं और कम से कम आप लोग जो चीज हो सकता है कि नए डेली आप लोग समय देते हो डेली कुछ न कुछ आप सीखते हो हाना तो दोस्तों आपने आपको सेरी समझेगा दूसरे तुलना करी नहीं सकते हो ठीक है ना तो आप दूसरी की तुलना कभी मत करेगा देखे मदिरा पीने का प्याला 18 नंबर में जो आपसने यहाँ आप देखे यह वाला उसस दोस्तों याद रखेगा यह वाला जो साव होता है ना इसका प्रयोक किया जाथा है इस वाले का तो आप सने यहाँ पर हो जबगा पकाड डीनमबर बनेगा और महाधन रिसी बनेगा तो क्या हो जाएगा चलिए यहाँ पर देखे इसी नमबर आपका गुन संदिय हो जाएगा जो अरवाला होता है अरवाला रूल होता है कौन में तो आपके महाधन रिसी हो जाएगा किलियर है चलिए मतलब आपका होता है कि आपका जो रिला आपका यह नमबर जिसका आ रहा है का धनसा बिल्कुल राइट अंसर जगा का धनसा हो जएगा चलिए आगे बढ़ते कोश्चन आप से दिया गया है कि जब उपमे में उपमान की संभावना प्रकट की जाए या वक्त की जाए तब कौन सा लंकार होता है दोस्तों बताएगा जब उपमे में उपमान की संभावना की जाए दोस्तों संभावना प्रकट की जाती है या व्यक्त की जाए या व्यक्त की जाए या व्यक्त की जाए या व्यक्त की जाए तब उसमें क्या होता है लंकार चलिए कई सम्भावना या कलपना होता है किसमें आपके उत्पेच् तो दोस्तों हम लोग कह सकते हैं option इसका भी number right हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं question दिया गया है गो साला में कौन से समास है गो साला में समास वताना है बाजी सम्बर में गो साला में समास क्या है तो गाओ के लिए साला अर्थात रहने के लिए घर तो इस प्रगास से हम लोग कह सकते हैं यहाँ पर बनेगा कौन सा ततपुरुष समास होगा ए नमबर इसका right हो जगा ततपुरुष इसका अंसर जा रहा है बिलकुर right हो जगा चलिए आगे बढ़ते हैं question दिया गया हिंदी भासा के उद्वो और विकास का सही क्रम आपको चुनना है हिंदी भासा के उद्वो और विकास का सही क्रम बताना है दोस्तों इन में से क्या हो जगा same to same दोस्तों question आपको मिलने वाले हैं एक जामो में ठीक है ना same to same आपको मिल सकते हैं तो चलिए तेई संबल के अगर मात करें तो option क्या हो जाएगा चलिए Sanskrit प्राक्रत दिया है तो प्राक्रत तो होगा ही नहीं हाना फिर इसके बाद दिया गया है आपकी यहाँ पर Sanskrit पाली प्राक्रत अब्रन सोर्सेनी खड़ी बोली पस्चमी हिंदी अच्छा और इसके बाद देखा जाए संस्कत पाली हाना संस्कत पाली प्राक्रत अब्रन सोर्सेनी फिर पस्चमी हिंदी फिर खड़ी बोली देखे आपसन इसमें से जो आपका सी वाला है यहाँ पर जो आपसन सी वाला है यह राइट इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों ठीक है चलिए आगे बड़ी एक कोशन दिया गया है निमनिकित में से एक नदी का परेवाची नहीं है दोस्तों मताना है नदी का परेवाची नहीं है 24 संबर में तो चलिए आपर देखते है कुलंग कसा होता है कुलवती होता है लेकिन त्रीपधगा नहीं होता है दोस्तों त्रीपधगा नहीं होता है अच्छा ये बताएगा कि त्रीपधगा होता किसका है जल्दी से बताएगे कि त्रीपधगा जो होता है ये होता किसका है जल्दी से बताएगे आपका जवाब क् गंगा का होता है किलियर है चले यहां पर आगे बड़ी यह कोशन दिया है कि खग कुल कुल सा बोल रहा रेखांग की सब्दों में अलंकार दिया गया है तो दोस्तों यहां पर दिया है कुल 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 हाना मतलब आप कंसर क्या हो जगा यमक अलंकार होता है दोस्तों 25 को आप समनेगा यहां पर डिन नमबर आगे बड़ी एक कोशन दिया गया है पुनार जन्म का सही संविचे दिन में से क्या हो जाएगा 26 नमबर लोग करिए जल्दी से तो देखे इसे आप तोड़ते हैं तो बनेगा क्या यहां पर जो राज गया है ना इसको हटाकर विसर्ग तो जब प्रत्य पूंचा जाए तो आपको उसी सब्दों को तीन बार बोलना है बड़ी प्यार से कड़ू आहट कड़ू आहट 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 देखो आपको अंसन मिल गया है क्या सी नमबर आपका राइट हो जएगा आगे बड़ी यह कुशन दिया गया है अंडे सेना मुह सा उपसर लगा हुआ है बर खास्त में पूचा गया उपसर तो चले यहां पर अंसर क्या हो जाएगा चले उन्तिस अंबर में तो देखो यहां पर होता है क्या खास्त के बाद इसमें पूचा उपसर और बर लगा हुआ है तो आपसन बी नमबर मिल गया है अगरा आपके जिसे आपके सिकते हैं सोनमद्र हो गया मिर्जापूर हो गया इस पूरवांचल में आते हैं तो उसी से जुड़ा हुआ है आपका विहार तो आपसन हो जाएगा बी नमबर चले आगे बढ़ एक कुसंद्या है वोदका किस भासा का सब्द है बताएगा वोदका किस भ प्रतिग्या का जो अर्थ होता है दोस्तों यहां पर बताएगे बीस प्रतिग्या का अर्थ क्या होता है तो चलिए 32 के घर बात करते हैं तो दोस्तों यहां पर क्या हो जाएगा चले काफी लोगों के जवाब देखो यहां पर भीस प्रतिग्या मतलब होता है द्रण प्रत बुरे उद्दे से की गई गुप्त मंतरना के लिए सब्द क्या होता है दोस्तों 33 के गर मत करते हैं तो देखों इसे बोलते हैं दूरविसंदी कहां पर है और आपसंसी दिया गया है और आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है फैजबाद जनपत में बोली जाने वाली बोली दोस्तों फैजबाद जनपत का नाम हो गया है क्या आयुद्या हो गया है और आयुद्या हो गया है तो बोली भी क्या हो जाएगे आधी बोली होगी क्या आधी बोली इसका जो अंसर है यहां पर आपका ए नमबर है राइट हो जाएगा आगे बढ़ी एक क्वेशन दिया है कुकूर मुत्ता के रचेजिता कौन है दोस्तो 35 में और 35 के अगर बात करते हैं तो दोस्तो यहाँ पर होजएगा सूरिकान त्रिपाथी निरला मतलब आपसं जो है वो आपका डिनमर है राइट हो जएगा आगला है राहुल ने तो आग में घी डालने का निश्चे ही किया है मतलब यहां पर पूँचा गया मुहारे करता है आग में घी डाला दोस्तो आग में घी डाला मतलब क्या होता है यहां पर उत्तेजित करना होता है आपसंडी हो जएगा आगे बड़ी यह कोशन दिया गया है कि सोहत ओड़े पीत पट स्याम सलोने गात मनव नील मनि सहल पर आत और मनव जो लग जाए तो दोस्तो याद रिखे आपको प्रेच्छा लंकारे लोग कर देना है आपसं जिसका रहा इसी नमबर राइट हो जाएगा अगला है वहा कन्या जिसके साथ बिवाह का वचन दिया गया है तो इसे कहते हैं दोस्तो याद रिखेगा वहा गिदत्ता कहते हैं जो कि आपसं यापर इनमबर है वहा गिदत्ता हो जाएगा चले आप लोग दो विल्कुल सेर हो कोशन को जैसे पाते हो विल्कुल जपटा मार लेते हो एक भी कोशन गलत नहीं वहने जाता है पूरी तरीके से सही जाते हो तुरन जवाब आता है चले बताएगा द सरब का सी बनेगा आगे बड़ी एक कोशन आपसे दिया गया है कहला आपसे एगला कोशन दिया गया है ऐसी जीव का जिसका कुछ ठीक ठीक ठीकाना ना हो उसके लिए क्या होता है दोस्तों यहाँ पर आपका चाले संबर में ऑप्सन जो आपका बी नमबर आकास वरत्ती हो आपका डी निम्मर राइट हो जागा यूस हो जाएगा आगला एक तदभास अब का है तदभास अब में चले v8 संबर के बात करें तदभास हो सब्घत कूंसा है पाटल जो आपका तदबाव है इसका कैसे हैं इस्तिर हो जाता है आगे बढ़िएगा निम्निखित में से एक तदबाव सब्दाप का दिया गया है और तदबाव सब्दे के अगर मात करें तो यहाँ पर 43 सम्बर जवाब दीजे जल्दी से चले यहाँ पर जो तदबाव सब मतलब इसका पुछा गया है तदबाव सब्दाप का है कौन सा अच्छा आगे पड़ते हैं आणूदीनाम में कौन से सम्बर में तो 44 सम्बर में तो 44 सम्बर में क्या बनेगा देखो उपसर्ग होता है दोस्तों वो होता है अब्वेई भाव समास क्या होता है अगला दिया गया है जहां वर्डों की अवरती बार बार हो जहां वर्डों की अवरती क्या हो बार बार हो वहाँ पर क्या होता है दोस्तों वहाँ पर होता है अनप्रास लंकार क्योंकि वर्डों की अब रती बार बर हो रही है तो आपसे नहीं पर हो जगा ए नमबर है आगे बड़ी ये कोशन दिया गया है किरिया विसेशन का अन्य नाम पूचा गया है किरिया विसेशन का अन्य नाम पूचा गया और अगरा question दिया गया है यहांपर दिया गया है रामधाजि सिंग दिनकर को भारति ग्यानपीट पुरुसकार उनकी किस रचना के लिए मिला था चलिए लाजवाब question दिया गया दोस्तों सभी के जवाब आना जरूरी है सभी के जवाब अभी साथ में नहीं आ रहे हैं हा ना चलिए देखे 47 संबर में option जो बनेगा 47 में वाब कभी हो जागा औरवर्सी दोस्तों क्या हो जगा औरवर्सी के लिए मिला था दोस्तों जल्दी इस बताएगा अगला कोशन दिया गया है आपसे महासे सब्द में संदी बताना है महासे सब्द का सही संदी छेत क्या हो जाएगा चले महासे के अगर बात करते हैं अर्तारी संबर में तो आपका महाधन आसा है क्या महाधन आसा है इसका जौप सने यहाँ परसी हो जाएगा अगला कोशन दिया गया है बेर्थ सब्द में किन वर्डों की संदी होई है बेर्थ सब्द में किन वर्डों की संदी होई है तो जल्दी से बताइए बेर्थ को अगर हम तोड़ेंगे बेर्थ को तोड़ेंगे दोस्तों तो किस प्रकास से तोड़ेंगे चले इसको तोड़ेंगे तो किस प्रकास से चले देखो इसे तोड़ेंगे तो निकलेगा वी धन अर्थ क्या निकलेगा वी धन अर्थ निकलेगा वी धन अर्थ अब आप इसकी कैसे ते वर्डों की बात कर लीजे तो छोटी की मात्रा है और यहाँ पर छोटा आ दिया गया है तो इसका मतलब आपसन क्या होजेगा बीर गती को प्राप्त हो जाना आपसन बनेगा यहां पर आपका अभी नमबर है राइट हो जाएगा आगे बड़ी यह पॉइंट आप से गला पुछा गया है और आज यहां पर क्लास में जाना नहीं है क्योंकि अभी इनके बाद और कुछ आपको पढ़ाएंगे इनके बाद अभी और कुछ पढ़ाना है कहरा है अपने अपने पिंजरे आत्मकथा किसकी है जल्दी से बताईए यहां पर जो अंसर होगा राइट क्या होजेगा सबी लोग कमेंट करिएगा यहां पर बतेगा अपने अपने पिंजरे किसकी यात्मकथा है चलिए दोस्तों यहां पर जो अंसर बनेगा होग क्या होजेगा यहां पर देखे मोहंदास नयमी सराई मतलब आपसन जो आपका है वो अभी नंबर आपका राइट होजेगा यह आपकी मैतरी पुस्पा की दोस्तों यहां देखे यह मैतरी पुस्पा इसका जो आपसन आपका डी होजेगा और आगे बढ़ते कोशन दिया गया है यामा के रचेता कौन है चले यामा के रचिता पूछा गया यामा के रचिता महादीवर्मा बिल्कुर सही जवाब हो जगा सी नमर है महादीवर्मा इस कंसर है राइट हो जएगा क्लियर है ना और इस करती को 1982 में ग्यानपीट पूसकार विदिया गया था आगे बटते कोशन दिया गया है संसद से सडक तक का बिक्यर रचनाकार कौन है छले संसद से सडक तक दोस्तों यहाँ पर हो जगा सुदामा पांडे यहाँपर देखे अप्सन क्या हो जगाँ आपका बिममर हो जगाँगहा हमुद धूमिल धूमिल का जाता है दोस्तों ऐसे भी याद रखेगा जो सुदामा जी थे ये क्रस्ण द्वारिका जब गए थे तो रोड से गए काटों से गए हाना कहां कहां से नहें गए थे इनके पैर में कितने काटे लगे थे तो दोस्तों इनों क्या हुआ संसद अच्छी जग कौन है चाही दोस्तों याँम पर अंसर क्या हो जगा ऑप्सों और श॥े नंसर क्या हो जबाद हो जाए दोस्तों या पर OFF कर में संडीयों कौन है आगे बढ़ते हैं कुश्ण देया ग्या है और कमाईनी माचका डीक्श कोण और ज jijए हैं मर्यादा किस यूग की प्रसिद्ध पत्रिका है ना इसका जो आप सुने आपका दिवेदी यूग बनेगा दोस्तों यहां पर मर्यादा जो आपकी दिवेदी यूग होगा यहां पर बी नहीं होगा 146 संबर 146 संबर 146 में डी हो जाएगा यह दिवेदी यूग की प्रमुकविता है दोस्तों याद रिखेगा ठीक है ना यह 1910 में मर्यादा पत्रिका का पहला अंक जो आया था वो आपके 1910 में आया था दोस्तों याद रिखेगा और इसके बाद आगे बढ़ते कोशन आप से चलिए जल्दी से बताइए चलिए अपसन हो जएगा आपका यहां पर देखेर मर्भारती इंद्यू क्या हो जएगा भारती इंद्यू के अंसर राइट हो जएगा स्याम सुंदर दास जी के द्वारा की गए थी 1893 में चलिए आगे बढ़ते कोशन दिया है कह रहा हिंदी क प्रथम मौलिक उपन्यास पूछा गया दोस्तों यहां पर अंसर क्या हो जएगा चले 48 संबर के गन बात करें तो आपका जवाब क्या बनेगा यहां पर हो जएगा परिच्छा गुरू दोस्तों परिच्छा गुरू जो कि आपके 1882 में 1882 में श्री निवास दोरा किसके द दोस्तों यहां पर जो अंसर बनें गा राइड क्या हो जब शब्सक्तु दया्यारा है इसका जवापका आपका A, A कर लीजेगा यहाँ पर एक सुन्चास का जो आपसम बनेगा वो आपका A नमबर हो जेगा A नमबर बनेगा ठीके आगे बड़ी यह कोशन दिया गया है किया रहा है किराब से मैया कबें बढ़े चोटी इस पंक्ती के रचना कार कौन है चलिए दोस्तों यहाँ पर अगर बात करते हैं तो यह पंक्ती किसकी है यह पंक्ती आपके सूरदास की दोस्तों याद रिखे सूरदास की पंक्ती है दोस्तों याद रिखेगा और आगे बड़ी यह कोशन आप से गला पूछा गया है बड़ा भया तो क्या भया जैसे पेन खजूर किसकी पंक्ती है चलिए दोस्तों यह पं पंची को चाया नहीं फल लगे यह ती दूर हना मतलब ऐसे बहुत खजूर का प्रेंड बहुत बढ़ा होता है लेकिन फादा क्या जब आपको चाहा न दे पाए हना इसी तरह अगर आप किसी का भाला ने कर सकते हैं तो ऐसे बड़े होने से भी कोई फैदा नहीं होता है दोस लेगा है तो दोस्तों यहाँ परमसर क्या होजएगा तो दोस्तों यहां परमसर होजगा आपका रहीम हो जाएगा रहीम नर्मर भोघा पंक्ति किसकी है चले यहाँ पर गोध होना चाहिए हना तो यहाँ पर देखो हुलसी फिरे तुलसी सुद्शुत मतलब आप सन्नों इसमें हो जाएगा क्या यहाँ पर जो अंसर होगा वो राइट क्या हो जाएगा जल्दी से बताएगे इसका अंसर है राइट क्या हो जाएगा चले तुलसी यहाँ पर जो आपका दिया गया है वो किसके द्वारा दिया गया है तुलसी का है या आपके रहीम का है चले यह तुलसी का है या रहीम का है इसमें से जल्दी बताइएगा रहीम जी के पास गया मतलब यहाँ पर अंसर आपका ए नंब अगला पुछा गया है यहाँपर कह रहा है राग दरबारी उपन्यास के रचीता बताना है चलिए यहाँपर जवाब देना है राग दरबारी उपन्यास के रचीता चलिए राग दरबारी उपन्यास के जो आपके हैं कौन है स्री लाल सुकल यहाँ पर आप्सन यह आपका बी नमबर दोस्तों यहाद रिखे क्या होजेगा स्री लाल सुकलिस का अंसर राइट हो जाएगा के लिए रहे दोस्तों चलिए आगे बड़ी यह कोशन आपसे दिया गया है ब्रमर गीत के रचिता कौन है दोस्तों यहाँ पर बताना है ब्रमर गीत के जो रचिता है वो आपके कौन है ब्रमर गीत के रचिता बताना है चलिए देखे यहाँ पर जो अंसर आपका होज़ेगा ए नमबर सूरदास क्या होज़ेगा सूरदास होज़ेगा चले आगे बढ़ यह कोशन दिया गया है जूही की कली कविता के कवी कौन है यहाँ पर बताना है जूही की कली कविता के जो कवी हो आपके कौन है यहाँ पर जवाब और आगे बढ़ते हैं कुछ नापस दिया गया है महला आचल के लिलेकर कौं थो अगलिए जयागा बिहारी किस writes केद़वारी कभी थे बताएगा बिहारी किस राजा के दरवारी कभी थे दोस्तों यहाँ पर अंसर आपका होज़ेगा सी नंबर जैसिंग क्या होज़ेगा जैसिंग इसका जो अंसर है यहाँ पर सी नंबर राइट होज़ेगा जैपुर नरेश मिर्जा राजा जैसिंग के दरवारी कभी थे यहा अब यहाँ पर देखिए कुछ आपके मात्वपून पॉइंट आने वाले हैं संग्या संबंदी असुद्धियां संग्या संबंदी असुद्धियां आपके सामने है तो दोस्तों यहाँ पर बताएगा इसके बाद देखेंगे आप लोग इसको सुद्ध कैसे करेंगे आपके पास कोशन आ गया है मैं मोहन से सोमवार के दिन मिलूँगा दोस्तों यहाँ पर बताएगा गलती है क्या यहाँ पर बताएगा जो गलती है दोस्तों इसमें गलती क्या है मैं मोहन से सुमवार के दिन मिलूँगा तो चलिए क्या गलती है दोस्तों दिन ना होगा वेरी गुड विल्कुल सही है दोस्तों याद रिखेगा कि मैं मोहन से सुमवार के दिन यह जो दिया है अलेडी सुमवार आपका एक समय है अर्थात मैं मोहम से सुमार को मिलूँगा ये सही होना चाहिए आगे बड़ी ये point आप से दिया है भारत अंग्रेजों की गुलामी की दास्ता से मुक्त हो गया चलिए याँ पर बताएगा किया आप से देखो हम आपको जल्दी यल्दी पड़ा देते हैं क्योंकि question चोटे चोटे लिखें भारत अंग्रेजों की गुलामी की दास्ता से मुक्त हो गया तो यहाँ पर गलती क्या है दोस्तों यहाँ पर दिया है भारत अंग्रेजों की गुलामी गुलामी से मुक्त हो गया यहाँ पर दास्ता दिया है यहां पर मुक्त होना चाहिए था अगला दिया गया है तुम रामायड की पुष्टक घर ले आओ तुम रामायड की पुष्टक घर ले आओ सही क्या होता है तुम रामायड घर ले आओ क्योंकि रामाडा लेडी क्या एक पुस्तक है किलियर है अगला कुशन दिया गया है कि कल से पुस्तक पढ़ने की बिवस्ता का प्रबंद करो तो दोस्तों यहाँ पर सही क्या होगा कल से पुस्तक पढ़ने की बिवस्ता करो क्या पढ़ने की बिवस्ता करो बिवस्था यहां पर सही होता है दोस्तों यहां पर बिवस्था का प्रमंद बिवस्था भी दिया है प्रमंद दिया है दोनों चीज़ होई ने सकता है अगला कुछ दिया है वर्सा कालीन दिनों में मच्छर हो जाते हैं तो दोस्तों यहां पर दोनों चीज़ दे दिया है क् मन ही तो होता है ना अगला दिया गया है कि हम दस तारी के दिन मिलेंगे अच्छा भई यह दस तारी को मिलेंगे तो यहाँ पर देखो हम दस तारी को मिलेंगे और हम दस तारी को मिलेंगे तो दिन लगाने के वह सकता नहीं था अगला दिया गया है प्रेम करना तलवार की नो आज आपने हमको कौपी पेस्ट करने के लिए मना किया है यह अपने ब्लॉक किया है तो दोस्तों यहाँ पर आउसुद मैं तेरे को कभी भी तेरे को मेरे को नहीं होता है मैं तुझे देख लूँगा यह कह सकते थी अगला दिया गया है कि वह लोग खेल रहे हैं वह नहीं होता वे लोग खेल रहे हैं दोस्तों अगला है उन्हें सब पता लग जाएगा उन्हें सब पता लग जाएगा उनको सब पता लग जाएगा उनको होता है दोस्तों यह क्या होगा धीरे धीरे जब रोज पढ़ेंगे ना तो हमें ऐसा लगा कि जिस चीज में आपको दिक्कत होती है जैसे भी पेपर हुए तो या करेंगे दोस्तों तो आपको यही एक हिंदी साहिती के जैसा विल्कुल इजी लगने लगेगा कोश्चन को देखकर विल्कुल से नोच लोगे उसे देखो दिया गया है दादा जी ने मुझसे कहा मुझे का नहीं मुझसे कहा है अगला आप से यहां पर अगला पॉइंट उन्हें जल्दी स्कूल जाना था तो दोस्तों उसे जल्दी स्कूल जाना था ठीक है अगला है यहां लोग पढ़ रहे हैं नहीं यह लोग पढ़ रहे हैं दोस्तों यह आपका सही होना चाहिए हना और इसके बाद बस इतने लिया था हमने सभी को जैहिन सभी को बंदे मात झाल जो और झाल झाल